आप सभी किसान भाईव को मेरा नमस्कार मेरा नाम शेत्र पाल सिंह और आप देख रहें अपना यूट्व चनल रैग्रोछ शेत्र किसान भाईव आज इस खेट में खड़े हैं तो हमारे साथ में जो किसान भाई हैं इन्होंने जो अपनी गन्ना की फसल इसमें टिंजर का प परभाइली जो गन्ना है इसमें प्रड़क्ट लगाया था घास के लिए कौन सा लगाय था आपने चंजर तिंजर लगाये था यह कितना खेट असर आपका दस दस वीगा है तो आपने किटनी दवाई लगाई थी इसमें दो पैकेट टिंजर और वो टूफोड़ी दो और और लगबग चार चार से में दो पैकित तूफोडी के वो दो तिंजर के लगाए तो आपकी जो घासे कैसी खतम ही है सब खतम हो गई सारी घासे खतम हो गई हैं जा कहीं दबा नहीं पहुंची है वह रहे गई बाकी लगों सभी खतम है अच्छा अच्छा दभाई साफ इसकी स curseveida अब देख पार है कंदने केखी ख़ड़ेयां और तो यहाँ पर आप देखे रहे हैं जो चोंड़े पत्ते की खर्पतवार थे वो भी सारी खतम हो चुके帶 पूरे उड़े पती के जोगे खर्पतवार थे पूरे खतम हो चुके और आप देखे जो जरूगा और जो बट बोलते हैं वो भी सारी खतम हो चुकी है पूरी अच्छे से खतम हुई है सारी गासे और इसमें लगवाए आज कम से कम तो लगबग लगबग साथ दिन के असपास होए है इसका रिजल्ट अच्छा दिख रहा है आपको यह देखे पूरी खतम होने के कगार पर पूर यह रिजल्ट आया है तो आप अगर गंडा की खेती मैं घासे खतम करना चाहते हैं जो खरपतवार को खतम करना चाहते हैं तो आप इस तरीका से किस तरीका से खतम ही है पूरी पूरा अच्छे से आप देख पा रहे हैं जैसा कि किसान भाई साब ने बताया था जहां पर दवाई नहीं पहुंची है वहां पर घास रहे गई है तो यहां पर दवाई नहीं आप आई है और यहां पर दवाई लग चुकी है पूरी खतम हो चुकी है अच्छा रिस् वीडियो के साथ तबता के लिए नमस्कार जाहिंद